नमस्कार दोस्तों स्वागतगबार फिर आपके अपने यूटूब चैनल जीवा स्टेटी पर तो बात करते हैं M.G.S.U. B.A.D. अपने यूट करते हैं तो यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ मैं एक मिनट की यहाँ पर M.A.D. यहाँ पर दोनों साल के और B.A.D. दोनों साल के अडमिट कार्ड आ चुके हैं ठीक है मैं B.A.D. सेकेंड यर पर क्लिक करता हूँ आगे दिखाता हूँ मैं आपको अगर आपके पास फर्म नमर है तो आप फर्म नमर से देख सकते हो बाकि आप जनरल डिटेल से देख सकते हो ठीक है मैं जनरल डिटेल से डालने के बाद में आपको पता देता हूँ आगे क्या आ रहा है आपको कोलेज से लेने होंगे एडमिट कार्ड तो देखे जैसे ही आप एडमिट कार्ड में जो जनरल डिटेल डालते हो अपनी जनरल डिटेल डालने के बाद में आपके पास है यह एक एंटरफेस आ रहा जिसमें आ रहा है कि your admit card will be provided through college please contact to college याने आपको college वाली आपका admit card देंगे आप download नहीं कर सकते हैं तो आपको college से ही लेना पड़ेगा बिएड, first year, second year दोनों का admit card जारी हो चुका है अलांकि लेकिन आपको college से लेना पड़ेगा आप खुद डाउनलोड नहीं कर सकते हैं आप जैसे डाउनलोड करने की कोशिश करोगे तो आपके पास यह आ जाएगा कि your admit card will be provided through ठीक है college, please contact to college तो college से ही आपको यह लेना पड़ेगा admit card तो इस वक्त की सबसे बड़ी खबर है कि फर्स्ट एर और सेकेंड एर के admit card जारी हो चुके हैं लेकिन आपको college से ही admit card लेने पड़ेगे तो धन्यवाद बने जिवाश्टेडिक साथ लाइक से हैं और सब्सक्राइब जिवाश्टेडिक धन्यवाद